हुँ तेजल पटेल समरपण ध्न्यान स्कूल वती आप सवने मरा नमस्कार बाड़को आजे आपने दोरण चार नो पाठ क्रमांक बै जोनु शीर्षक छे फूल बोले छे ए पाठ बणवाना चीए पाठ नो शीर्षक सांबडी ने तमने थयू हशे के सूँ फूल खरेखर बोले छे औने ये बोले पण तो क्सू बोले औने की वी रिते बोले बड़ाबर करान की जो आपने मानासो आपना मन्ना विचारू कई वात आपना मन्मा होई ये जो बिजाने बतावी होई व्यक्त करवी होई तो आपने भाषा द्वाराए ने व्यक्त करिये छे तेवीज रिते प्राणी जगत मापण पश्यूओने पक्षियो पोताना मन्ना भवोने व्यक्त करवा माटे पोत पतानी अवाजों द्वारा ये बोले छे। भगवाने बधाने अवाजों आप्या छे। तो प्रित्वियो पर ब्या प्रकार ना पधिवस्तुओं छे। एक सजीव और एक निरजीव। सजीव एटले के जे जीवत जीवित छे। जे हलन चलान करी शके, बोली शके, खाए शके, पी शके। अनि निरजीव एटले के जे नियंदर जीव ना होई। जे नियंदर कोई प्रकार नी, कोई जीव होई ने, एने ना एने कोई समझ सकती होई, ना ए बोली सके, ना चाली शके, एने निरजीव कहे। तो full एतो सजीव छे, काराण कि ए पेला एक कडी होई, कडी माथी सुन्दर full बने, तो ए एनी प्रक्रिया एनी रिते थाई, तो एतो सजीव छे, पर शुम ये बोले, एना मन्ना भावने व्यक्त करी शके, औने करे तो केवी रिते, ते आपने आ पाठ मा जोई शुम, तो पाडोको आपने भणिये, पाठ क्रमांक 2, full बोले छे, पाठनी अंदर हुँ आ पाठने तमने एक वार्तानु रूप आपी ने कही रही छू, तो तमे दियान पुर्वकेने सांबड जो, एक शाडा छे, आपना जिवी सुन्दर मजानी, औने ए शाडा मा बधाज कारेक्र पाठने प्रमों उजवाई, जे वी रिते, आपनी शाडानी अंदर आपने उजवी यछे, तो आ शाडानी अंदर एक दिवस, पिकनिक नू आयोचन थेयू, पिकनिक एटलेके आपने बड़ो आपने पण जीए छे, प्रवासे जाई, तो बधा बाडोको पिकनिक नी उज एटले के पिकनिक ने उजानी करूँ एटले के उजवनी करूँ सालिब्रेट करूँ तो बद्धा बाडो को प्रवास मा जाए छे औने एमनों जे प्रवास छे एमनी साड़ा थी थोड़ा कच दूर एक बाग छे औने ए बाग नू नाम छे गुलाब बाग बाग नू नाम छ पहुची पन गया औने ए दिवसे बाड़ो को खुबज खुश हता एटले बधा बाड़ो को हस्ता गाता ए बागे पहुचे छी आपने बढ़ जेरे पिकनिक पर जईये तो एकदम खुश होईये रोज स्कूले आवान होई तो गणी बर सवारे ममी वारे गड़ी उठाडे त पन जेरे पिकनिक जवानू छे तो ए रातरे उंगज निया आवे औने विजा दिवसे सवरे जल्दी जल्दी ममी ना उठाड मा वगगर आपने उठी पन जेहें काणके प्रवास मा जवुँचे पिकनिक करुँचे तियां जईयने मोज मस्ती करुँचे तो आ बाड़ो को पन आपना तमारा जेम खुबच खुश हता अने हस्ता गाता खुशी खुशी ये बागमा पहुची गया त्या मने बागमा जईयने सुझ जईयू तो बाग गणो सुन्दर छे त्या रंग बेरंगी फूलो छे रंग बेरंगी एटले गणा बधा कलरना फूलो छे अने ए पतंग्या एटले के भंरा रमें चे आवे तमने खबर चे के भंरा बंरा जे चे पतंग्या जे चे ए फूलों उपर सा माटे रमें कारण के फूलों नी अंदर रहेलो रश एवो पी एचे औने ए रश माथी आमने मत बनावें तो ए पतंग्या चे जे ए फूलो नियूप पर रमी रहिया चे अने ए सिवाई बागनी अंदर सुन्दर मजना गणा बदा व्रुक्षो छे साथे साथे रमवा माटे गणी बदी वस्तो दिया राखवा मावी चे जेवी के हीचका लिपशनी हो आपनी शाडाना मेदान माँ पण छे हीचका अने लपस्तनी हो एमा बीचा बदा फूलो पण छे गुलाबनी साथे साथे कया कया फूलो छे तो मोगराना फूल छे चमपाना छे चमेलीना छे अने बीजा अनेक रंगोना जुदा जुदा फूलो तो छे च अने ए बाग जे छे आखो ए आ बद्धा सुन्दर फूलो नी सुगंध थी महकी रहयो छे महकी उठ हू एटले के चारे बाजू फूलो नी सुन्दर श्वास सुगंध प्रश्री रही छे जेवी रिते कोई बंद रूम मा एक परफ्यूम नी बोटल थोड़ी क अपड़े स्प्रे करी दए अने ए आखो रूम जे छे ए परफ्यूम थी अत्तर थी महकी उठ है चारे बाजू एनी सुगंध फैलाई जाई छे तेवी रिते आ बाग चे छे एनी अंदर गणा बदा फूलो छे अने ए फूलो माथी सुंदर सुगंध आवे छे अने एना काराने आखो बाग जे छे ए आ फूलो नी महक्थी महकाई रहियो छे पुलोनी मेहकी रहियो छे, आ चित्रणी अंदर अही तो एकाज बाड़क बताईवी छे, अने आ गुलाब ना फूल नो छोड बताईवी छे, तो शाडाना बाड़ो को खुबच मोज मस्ती करी रहिया छे, बागनी अंदर, तमें जोई शको चोई यही एव अलग-अलग रम मोतो पण रमी रहिया छे, तो ए त्या आनंध करे रहिया आता, आवी रीते मोज मस्ती मानी रहिया आता, अने एवामा अचानक ज, बाड़ोको नी कान पर एक अवाज समढ़ायो, अने बाड़ोको यह बदाये, आम तेम जोईव के कौन बोले, कौन यहमने बोलावी छे, त्या अचानक एमने नजर पड़ी, कि एक फूल, एक बोली रहियू हतु, एक गुलाब नू फूल जे छे, ए गुलाब नू फूल, बाड़ोको साथे बातों करी रहियू हतु, अने बाड़ोको यह फूल ने बोलता, जोईवो एकदम अचरच प्रामी गया, एमने वि अने फूले एमने प्रश्ण करी ओछे, कि बाड़ोको तमे क्या थी आविया छो, तो बाड़ोको यह जवाब आपयो, कि अमे तो साडा माथी आविये छीए, तो फूल अने बाड़ोको बच्चे आ समवाद सरू थाई गया छे, फूल एमने प्रश्ण करी रहियो छे, अने बाडो को जे छे M ना प्रश्णों नो जवाब आपे छे तो full M नो बीजो प्रश्ण करे छे कि तमें केवा सुन्दर छो अन्ने तमारा बदाना कपड़ा पण एक सरका छे जे मने खुबज गमे छे अन्ने तमने जोईने मने पण खुबज खुशी थाई अन्ने मने तमारे ज पण कहिऊ के एमने पण ए बाग खुबज गमे छे त्यारे फूल M ने पूछे छे के तमें आखो दिवस शाडा मां सु काम करो छो जमें कही कही प्रवुत्तियों करो छो त्यारे बाडो को ये जाब आप्यों कि एवो शाडा नी अंदर समय सर पहुची जाए समय सर एटले के जे समय साडा शुरू थाई ए समय सर एटले के टाइम थी एलो को त्यां पौची जाए छे अने सवथी पहला एवो शरस्वती माता नी प्राथना करे छे पची शिक्षकों पासे एवो सु करे ग्णान मेडवे आपने पन पहला प्राथना करिए सवारी स्कूल मा पची पाछा क्लास मा जेए अने तिया अलग-अलग सब्जेक्ट ना अलग-अलग पीचर आवी ने तमने बदाने पोत्पताना सब्जेक्ट नो ग्णान आपे छे तो बाड़ों को अहीं फूल साथे एज वाद करे छे के सवारे बाड़ों को स्कूल मा वेला पहुची ने मातानी प्रार्थना करे तियार बद शिक्षकों पासे थी ग्णान मेडवे नास्तो करे अने रमे तेमाज संगीत अने संगीत मा एवो कविता काई छे तेमाज बिज्ञान बिज्ञान एटले के साइंस गणित एटले के मैथ अने इतिहास एटले के हिस्टरी तो बाड़ों को फूल ने कही रहिया छे के एवो अलग-अलग विश्वयों नू बिज्ञान मेडवे छे साडा मा बने छे त्यारे फूले एमने फरीथी एक प्रश्ण करियो कि आ सरस्वती माता कौन छे बाड़ों को एमने के यू ने के सरस्वती माता नी प्रार्थना करे छे एलोको एटले फूलना मनमा विच्चार आवियो कि ए कौन छे त्यारे बाड़ों को एमने जवाब आप्यों के सरस्वती माता एतो विध्यानी देवी छे अने त्यमनू बिजु नाम सू छे मा शार्दा सरस्वती माताना घणा बधा नाम छे भगवती मा सार्दा विध्याना देवी तो बाडोको अवे एमने शरस्वती माता सू छे ए कौन छे बतावी रहिया छे तो त्यामनु बिजु नाम छे मा शार्दा अने ते बदाने विद्या आपे छे जे एमना एक हात मा वीर्णा अने वीजा हात मा पुस्तक छे बाडोको तमने एक प्रार्थना जे माता सरस्वती नी छे ए प्रार्थना नी अंदर एमना वीर्णा अने पुस्तक वी से कहामा पन आवियों छे आपने आ प्रार्थना जे छे ए शाड़ामा गणी बर सांपडी पन छे के वीणा पुस्तक धार येनी मा भगवती शारदा तो फूले बाडोक ने कहियू के मने पड तमारी साथे तमारी शाडा मा आवानू छे जयरे बाडोको फूलने पोताना साडा ने सुन्दर वखाण करी रहिया छे ત્યારે ફૂલને પણ બાડોકો સાથે શાડામાં જવાનું મન થાય છે અને તે કહે છે કે ફૂલ બાડોકને કહે છે કે હૂપણા બગી ચામાં ઘણા દિવસ્થી રહું છું અને બાગની શોબા વધારી છે શોબા વધારવુ એટલે કે શૂશોબન કરવુ તો એ ફૂલના લીદે બાગ જે છે એતો શોશો ભી થતો જ એને શોબા વતી છતી અને આખા બાગને એને સું કરું છે સુગંધ પણ આપી છે સરસમજાની રુમી પણ લીદુ છે હવે એકએ છે કે હું થોડા દીવસ્તી અંદર ખરી જઈશ ખરી જઈશ એરલે કરમાઈ જસે બાડો કો પૃત્વી ઉપર જંમણ લેનાર દરેક સજીવ માણસ ક્યારેક ને ક્યારેક એમણે આ દુણ્યા છોડી ને જાઓ પડેછે બરાબર જે જંમણ લેછે એનું ર્ત્યવણ નીશ્ચીત છે તો તેવીજ રીતે આ ફૂલ જેછે ફૂલ તો આ ફૂલ એજ કેછે બાળોકોને કે ઘણા દીવસો થી આ એફ મુસ્તક ખેલ્યું હતુ પછે એને બાગમાં સુવાજ ફેલાવી એની સુભાવદારી પતંગ્યાને રસ્પાયો છે પતંગ્યા સાથે રમી પણલીદું છે અને હવે થોડા દ દર્સણ કરવા છે અને તમારી શાડા ને અને તમારી વર્ગને સુગંધ થી બરવુ છે ફૂલને બીજી ઇચ્છા છે એકતો માતા સરસવતીના દર્સણ કરવાની અને બાડોકના વર્ગને સુગંધ થી ભરી દેવાની તેમજ માતા સરસવ સરસવતીના ચરણોમાં કરમાવાનું જારે એનું અન્તિમ જે છે એ માતા સરસવતીના ચરણોમાં એ રેવા માગે છે અને કે છે કે જો આ બદું મારી સથે બંછે તો એનું જીવં જે છે તે ધણ્ય બની જેશે જીવં બાડોકો એ ગુલાબને સાથે લઈ લઈ લીતુ અને બાડોકો એ ફૂલની વાત માની ને ફૂલને ત્યાથી તોડી લીથુ અ એક બોધ આપા માવ્ય છે કે આપણે બીજાને ઉપ્યગી થવું જોયે એત્લે કે આપણે હંબેસા કોઈકને મદદ કેવાઈ પણ એની માવજત કરવાની છે કારાણ કે એની સુંદર તાથી આપણી શાળા હજી સુંદર બની શકે થીક કાળે દન્યાવાણ